नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का लेहर क्लासेज पर संग्रस अभी जारी है सपने होंगे सच साथियों आज राजस्तान हाई कोट LDC, ग्रूप D और जो आपकी वन पाल और वन रक्सक की वेकेंसी निकली हुई है उसके लिए हम राजस्तान का जीके पढ़ने वाले हैं और राजस्तान जीके के अंदर कर राजस्तान के हिस्टरी के अंदर जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा देखिए ये राजस्तान हिस्टरी की फर्ष्ट क्लास है थियोरी की फर्ष्ट क्लास है तो हम बेसिक से यहाँ प मतलब क्या था जो बातें बीट चुकिए जो बीटा हुआ समय है उसे साथ यो इतियास का जाएगा और राजस्थान के इंदर जो पहले अभी जो भी घटना है उन सभी को हम इतियास के अंदर रखेंगे और जिसे क्या राजपुताना के नाम से जाना जाता था यहां पर हम पहले थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं उसके बाद हम इसको क्या करेंगे continue करेंगे तो देखें यहां पर सबसे पहले कुछ बाते हैं फैक्ट है जो हमें जानना क्या है जरूरी है कि राकिर का राजस्थान सब्द है यही क्यों दिया गया और कोई दूसरा सब यहांपे प्रिव्ट क्यों नहीं गुआ है चलिए शूरू करते हैं आपे हम सबसे पहले देखेंगे कि राजस्थान सब्दाइगर कहा से आया कहा से इसकी उत्पति होती है तो देखें गए यहां पर राजस्थान के लिए यह यहीए नहीं कि सिर्फ राजस्थान यूज किय तो आप सभी सातियों जानते हैं कि सबसे प्राचिन पुस्तक है और रिग वेद है आप से सबसे प्राचिन वेद भी कह सकते हैं या फिर पुस्तक भी कह सकते हैं वेद क्या है वेद भी एक परकार की पुस्तक है और इस पुस्तक इंदर जो ज्ञान लिखा हुआ उस ज्ञान राजिस्तान के लिए रिगवेद में आगर आप से पूछ लिया जाए रिगवेद में राजिस्तान को किस सब्द से जाना गया है तो यहाँ पर ब्रह्म्वरत सब्द राजस्थान के लिए दिया गया उसके बाद बात करें इसे थोड़ा सा आगे बढ़ते तो जो हमारे दो मा कावे हुए है रामायन और माभात तो क्या रामायन के इंदर पे कही राजस्तान सब्द का जिक्र हुआ है या नहीं हुआ है तो देखिए का राजस्तान सब्द का रामायन के इंदर पे हमें राजस्तान सब्द नहीं मिला देकिन राजस्तान के लिए कोई दूसरा सब्द यूद किया कि देखिए जब बात करें हम रामायन की तो आप सभी को बताएगे रामायन के रचेता कोन है मैर सिव वालमिकी और वालमिकी ने क्या का है राजिस्तान के लिए साथ यो मरू कांतार सब्द दिया है वालमिकी ने राजिस्तान को मरू कांतार सब्द से समुनित किया है तो वालमिकी के नु यह तोड़ी बहुर जानकारी मिलती है और इसी सिननी में एक ऐसा सिलालेक है, आप सभी जानते हूँगे वसंत कट का सिलालेक। सिला लेक के अंदर उसके बाड हम देखते हैं सिधे जो मध्य यहां पर इतियास है उसके इसको मुखी तो यह साथ यह राजस्थान के बारे में यह आपको बता दूँ यह राजपूतों भूमिरी यहां पर जितने भी अधिकतर जो राजा हुए वो राजबूत राजा हुए तो इसके लिए राजपुतों का यह जो आवास रहा है तो इसको यहां तो राजपुताना के नाम से संबोधित भी किया गया है यहां पर कह सकते हैं कि ब्रिटिस काल के इंदर ते उसी समय इसको राजपुताना कहा जाता था और इससे पहले पी इसको राजपुताना के नाम से संबोधि किया जाता था अब देखिएगा बेसिक से इसको राजपुताना ही का गया है लेकिन अगर आपको इस वेसिक कुछ नाम देखे पूछ रहा है या किसी तथ्थे के पर पूछ रहा है कि रिगवेद में राजस्तान को क्या काये तो आपको ब्रह्मवरत बता ना होगा वालमिकी ने क्या काये तो आप वहाँ पर मरुकांतार लिखेंगे वसंद्गड, शिरुअ का चुशिले लेकि उसमें राजस्तानी इत्ति का, यह इतना पूछा नहीं जात जाता है कि राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपूताना सब्द का परियोग किस ने किया तो देखिए मैंने आपको बता रहे कि हमारे राजस्थान के लिए लोपर तो इसको राजपूताना ही का जाता था क्योंकि राजपूतों की भूमी थी तो यह तो सामनी था तो इस के लिए राजपूताना सब्द का परियोग किया था, यह प्रसन आपके एक्जाम में कई बार बनता है, बेसिक सा यहां से पूछ लिया जाता है कि राज़स्तान के लिए राजपूताना सब्द है, वो सबसे पहले किसने दिया लेकिन अगर थोड़ी सी हम high level एक exam में जाए इसकी गहराई के इंदर जाएंगे तो याद रखना साथियों इसने सरफ मौखी ग्रूप से इसका उले किया था इसने कहीं पे भी लिकित साथ से नहीं दिया है कि राज़पुताना कहा जाता है इसने सरफ मौखी ग्रूप से बोला था कि ये क्या है राजपुताना है तो आप कहेंगे लिखित रूप से किसने दिया कहां पे लिखा हुआ है कि राज़पुताना कहा जाता था तो साथियों मैं आपको बता देओ जोर्ज थॉंस का ये एक सिश्य हुआ है जिसका नाम था विल्लियम फ्रेंक्लिन ये नाम आप याद रखेंगे विल्लियम फ्रेंक्लिन है वो जोर्ज थॉंस का क्या हुआ साथियों सिश्य हुआ है William Franklin इस ते जश्ट पांच साल बाद एक memorial लिखी थी अपने गुरू George Thomas के उपर एक memorial लिखी थी और इस memorial के इंदर इसने राजपुताना सब्द का उलेक किया था तो राजपुताना सब्द का जो लिखी त रूप से उलेक है वो किसने किया आए वो सात्यों William Franklin ने किया आए यह प्रसंद यहां से बनता नहीं कि डीपली ज़्यादा है लेकिन अगर पेपर का लेवल हाई बना दे वो तो यहां से यह प्रसंद बन सकता है तो याद रखेंगे आप 1805 के इंदर यहां पर यह क्या आगए अब देखिए का यहां पर प्रसंद किस परकार से डारेक्ट लेकिन अगर पूछे की राजपुतना सब्द है वो लिखित रूप से पहले किस ने दिया तो वहां पर आपका अंसर है वो विलियम फ्रैंक्लीन आजाएगा इस बात को आप ध्यान रखेंगे उसके बार गर थोड़ा साम आगे चले तो सातियों इसी बिटिस काल के इंदर पिर जो जो आप जानते है करनल जैम्स टोड है करनल जैम्स टोड ने सातियों इतियास लिका राजस्थान का इनको राजस्थान के इतियास का पिता या राजस्थान के इतियास का जनक पिक आ जाता है तो इन्होंने राजस्थान के लिए क्या सब्द दिया था तो सातियों आपका आंसर आएगा Colonel James Toad दिखिए इनके पिता का नाम भी James Toad था जो कई बार पूछा जाता है कि इनके पिता का नाम क्या था तो पिता का नाम James Toad था और इनका पूरा नाम है वो Colonel James Toad था जिनको हम यहाँ पर सामने तर तोड यहाँ पिर घोड़े वाले बाबा के नाम से भी जानते है साथ यूँँ आपको यहाँ पर याद रखना है कि यहूडे वाले बाबा है ना वो तो Colonel James Toad को का जाएगा मैं आपको लिख देता हूँ आपके लिए कि गोड़े वाले बाबा है वो किसको का जाएगा रामदेव जी वहां पर आपका आंसर आजाए कि की लीले घोडे वाले बाबा किसे का जाता तो वहां पर आपका आश्र होगा करनल जैंस टोड इन्होंने राजिस्तान सब्द क्या था इसके बारे में आपको बता दो इनकी बहुत से पुस्तक है एनलैसिस एंट उकलेटी इंडिया जो राजबूत इस्टेट थे उनके बारे में इन्हों ने लिका आए तो इन पुस्तकों के अंदर यहां पे आपको डेट मिलती है 1839 और तीस के आसवास करनल जम्स टोड ने दिया है यह बात आप यहां पर क्या करेंगे याद रखेंगे तो अब यहां से हमें राजस्तान सब्द मिल गया है कि हम राजस्तान केरंद वास्तों में अगर देखा जाए ने एकिकन ने तो बाद में हुआ इसी सब्द को पुने यूज किया गया अगर यह एकिकन के समय राजस्तान सब्द दे लिया गया था लेकिन सबसे पहले की बात करेंगे तो हम यहां पर करनल जम्स टोड के द्वारा दिया गया तो इस साथ यह कुछ बैसिक सी बात हैं यह आपको याद रखनी अब हम पढ़ रहे हैं राजस्तान का इतियास निकी जो प राजपुताना के बारे में यहां पर पढ़ने वाले अब देखिएगा इसको राजपुताना क्यों का जाता था इसके पीछे बहुत से फैक्ट है तो यहां पर सबसे पहले आपको जो सरो मानने फैक्ट है वो यह कि यहां पर जो अधिकांस राजा हुए है वो अधिकांस आपका horse-raja है वह राजबूत हुए इस कारण इसको राजबूताना का जाता था और इसको माननेता दी जाती हुए आपका सही माना जाता कि वीरों की भूमी राजबूतों की भूमी है चैसलि crystall इसको राजबूताना का गया वैसे इस साथी और ड Cesya Gir प्रूपक नाम ग्रंत है इनमें भी साथ ही इसके लिए रजवाडा वगेरा हो गया रायधान हो गया इस सब्द भी प्रयूख किये गए लेकिन एक्जाम के इंदर यह सब्द आपको यहां से नहीं पूछे चाते हैं यहां से अगर प्रसंद बनता तो एक तो आपका राजप राजपुताना की बात करें तो राजपुताना राजपुतों की भूमी के कान का गया अब आप देखिए यह राजपुत कहां से आए इनकी बात करेंगे आज हम बैसिक से पढ़ रहे तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक क्या रहेगा राजस्थान और राजपु राजिस्तान जीके की कोई भी पुस्तक देखेंगे तो सबसे फर्स्ट पेज में जो मैंने आपको यह जानका रही बताई यह वहाँ पे आपको लेकी हुई मिल जाएगी लेकिन राजपुतों की उत्पती अब देखिए का वैसे मैं बात करूँ नॉर्मल लेवल की जैसे लेकिन अगर कोई अच्छे लेवल का एक्जाम हो तो वहाँ पे आपका यह प्रसंद पूछ लिया जाता है तो इसलिए हम यहां पे पढ़ने वाला है राजपुतों की उत्पति यानिकि राजपुताना का गया भी राजपुताना राजपुतों की भूमी है तो आखिर कर पूरुसों की उत्पति के बारे में देखिए अब उत्पति सातियों राजपुत की तो एक परकार से यह तो इनका नाम करण पढ़ा हम किसी चीज को जानने के लिए उसका नाम देते लेकिन यह तो मनुश्य है तो अब यह कहां थे क्या करते थे पिर कैसे यह आए इनका न मंडल दिये हुए रिगवैद है इनका इसको सातियों सभसे प्राछीन आदार माना गया हमारे इतियास को जानने का रिगवेद के अंदर बहुत सी हमें जानकारी यहाँ पर मिलती है तो रिगवेद के इंदर साथियों दस मंडलों की बात कीगी इसके इंदर कुल कितने मंडल हैं? दस मंडल है और इसको दस अलगलग खंडों के इंदर विभाजित किया गया इस दस मंदल के इंदर जो दस्वा मंदल है इस तोटल दस मंदल है और मैं आपे बात करूँगा दस्वे मंदल की तो इस दस्वे मंदल का नाम है सात्यों पुरूस सुक्त मंदल इस सब्द पर घोर कीजिए का पुरूस सुक्त मंदल और की उत्पती कैसे हुई इसके बारे मे रिगवेद के दस्वे मंडल के अंदर बताया गया एग्जाम में देखे यहां से भी प्रसंद बन सकता जैसे कैसे पूछा जाता है कि गायतरी मंदर का उलेग रिगवेद के कौन से मंडल में तो आप कहते कि रिगवेद के तीसरे मंडल में गायतरी मंदर कावले के, दस्तराज यूद का वर्णन पूछा जाता है, रिगवेड के कौन से मंदल के अंदर है, इसी परकार पूछ लिया जा सकता है, कि पुरुसों की उत्पती के बारे में, या पुरुस सुक्त मंदल है, वो रिगवेड का कौन सा मंदल, तो आप याद प्रमपिता प्रमेश्वर, जिनने हम ब्रह्मा जी कहते हैं, तो प्रमपिता प्रमेश्वर ब्रह्मा की संतान है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है, कि सभी मनुस्ते वो क्या ब्रह्मा जी की संतान है, अब इस ब्रह्मा जी की संतान है, तो चलिए भाई, राजपूत ब्रह्म ब्रमा जी की कौन सी संतान है इसके बारे में जानेंगे तो यहां पे साथियों ऐसा इस दस्वे मंडल की मैं बात करा हूँ अनिकि अब मैं यहां पे मेरी जो मैं किस आधार पर आपको बता रहा हूँ कि राज़ी पत्र की उत्पति कैसे हुई तो मैं रिगवेद के दस्वे म उत्पन हुआ उसको ब्रामन के नाम से जाना गया उसको क्या का गया ब्रामन का गया और फिर जैसे इसकी जो आप सभी को पता है कि अपने वंस को बनाए रखने के लिए प्रोडेक्शन होता है उसके जरी आगे अपनी संताने इनका वंस बढ़दा गया और ब्रामन जाती क उत्पती हो गई तो इन्होंने कहा गया यहां पे दस्वे मंडल के इंदर की ब्रह्मा के मुख से जो उत्पन हुआ उसे ब्रामन कहा गया उसी प्रकार साथियों दूसरी बात यहां पे हम करेंगे देखिए दूसरा प्रमटी भूजा से जो ब्रमा के भूजा से उत्पन पुत्र उसे का गया च्छत्रिये कि यह क्या है च्छत्रिये है और उसके बाद तीसरी यहां पे में बात को देखिए हमें दो तक ही जाना था च्छत्रिये में हमारा राजबूत आ गया लेकिन दो पुइंट में आपको और बता दूँगा कि एक जांग से जो पुत्र उत्प बाद यहां पर चौथी बात है कि पेरों से जो उत्पन हुआ उसे का गया शुद्र और यही वर्ण वैवस्ता थी आप सभी को पता यही क्या थी वर्ण वैवस्ता थी पुरों रिग्वेदी काल के अंदर कोई वर्ण वैवस्ता नहीं थी यह वर्ण वैवस्ता थी तो वो प सब का क्या रक्षक माना गया था कि इसकी उत्पति है वो दूसरों की रक्षा करने के लिए हुई है तो यहां पर रिगवेद के इंदर जो भूजाओं बर्मा जी की भूजाओं से जो पुत्र उत्वन हुआ जिसे का गया च्छत्री है और इसी च्छत्री को राजबूत नाम क्या मानते हैं उनके बारे में हमें आपए डेखेंगे तो कि मैं यहां पर नूसलीड लोगा तब दग आप इसका चाहित की पूछा नहीं जाता है बलकि अच्छे से आपको समझ में आ सके इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि कोई भी किसी भी एग्जाम में आपको नहीं पर आप सभी को पता एक राजा था जिसका नाम था हर्स यहां फिर उससे हर्स वर्दन नाम से भी जाना जाता था देखिए इस स्टोरी के एकोड़ी क्या यह थोड़ी सी यहां पर सरोमानने स्टोरी है इसको थोड़ा ज्यादा माना जाता है कि हर्स वर्दन नाम राजा पूरी की पूरी इस रियासत को हैंडल करता था पूरी की पूरी रियासत उसको तो कहा जाता था राजा साथ के लिए अलग खंड के इंदर विपाजित कर दिया गया था और यह कंड क्या निस्तर और उचिस्तर में ये भी वापस आपस में बंटा हुया था लेकिन यहाँ पर जो वैक्ति जो यहाँ पर क्या करता था इस चेतर को संभालता था यह वाला है यहाँ पर एक अलग वैक्ति इसको संभालेगा इस चेतर को कोई दूसरा वैक्ति संभालेगा लेकिन यह हो चाता जो सरो मानने तक्त्य है राजबूतों की उत्पती के बार में तो अभ यहां पर शाहिए साम्ठ व्य स्केम एधड़ते, यह पर आप यह अपने आपको राजा का पुत्र मानते था, क्योंकि राजा के अधीन है, रियासत राजा ने एक छोटा सा टुगड़ा इसको दे रहा है संबालने के लिए, और यह वापस राजा के अधीन है, यहां से जितना भी काम काज होता है, वो राजा के देगरेक में हो रहा है, त यह अपने आपको क्या करते थे, राजा का पुत्र मानते थे, कि हम क्या है, राजा के पुत्र है, राजा हमारे क्या गनिष्ट समन्दी है, क्योंकि इनका राजकारे संबाल रहे हैं, इन्होंने हमें एक जागीर सौप रखी है, तो मतलब यह अपने आपको क्या मानते थे, तो इसको आराम से समझ दे तो इसी पर का राजा के पुत्र को क्या का गया एक सब्द में राजबुत्र का गया कि यह क्या है राजबुत्र है अब साथ यह देखिएगा एक तो लोगों ने अपना लिया है वो क्या है बहुती सरल है उसको लोग बोलते गए वो प्रचलने में आता गया तो सब के लिए सरल बनता गया तो यहां पर देखिएगा मैं यही सब्द लेता हूँ छतरीय तो एक तवरी कि छतरीय को अगर आप पड़ो तो कैसे पड़ोगे यह तो अक्ष़ लिका हुँआ है अक्षटरीय हो गया अर अब हम इसको बोलते है कैसे छतरीय चतरीय यह उपका कौनसा असमबाला नर्ते हो गया तो ऐसा हो गया इनकी कि हम बोलते हैं कुछ और है लेकिन वास्ताओं में लिए क्योंकि हमें आसान लगदा है इसलिए इसी परकार यहां पे क्या हुए इस राजपुत्र के इंदर जो चीत्र है न इसका क्या हो गया आप बरंस हो गया एक तो राजपुत्र बोलना जैसे मैं आपको आपको सुपु प्रंस हो गया और यहां पर क्या सब्डा गया राजपुत्र यहां पर बनगया नीकि राजपुत्र वर्ड एक अनुसर और के सांद का अब सातीं बात करें गे पर आपको बताइगी किбы क्या थे वीर आपको बताएगी कि चामन के अधीन धे लेकिन लेकिन अपने प्रक्तौर्ट कर राजा की पढ़त्य के राजा उट रिक्थे था सात्वी सदाहिग और ऑन वालि जैसे मैं बात कराऊगा इक साहएसओ के बाद है, मतलब 12 सधी आएगा, घजिके तो अब 7 सधी में क्या हुआ हर्श वर्दन की मृत्य होगी, हर्श वर्दन की मृत्य होगी मतलब भी स्रियासत का क्या, राजा था, वो क्या होगया, मर गया एंकि अब इनके ऊपर कोई नहीं आप कहेंगे कोई और इसका पुत्र उत्रादिकरी राजा बन जाता बिल्कुल बन जाता लेकिन इन सामन्तों ने आपे क्या कर दिया खुद को सवतंतर गोसित कर दिया कि हर्सवर्दन चला गया अब हमारे ऊपर कोई नहीं है दूसर या परसनल open edge लाज या परसनल रियासत है तो वह यह क्या बन गे रियासत के मालिक क्या बन गें राजा बन गे इस परकार साथियों क्या हुआ ? यहाँ最近 आपको शिरह यहां पर याद रुचना है कि यह आकिर का राजपुत के उत्कौदी कैसे हुई प्रगी आपको सीधा स कि राजबूत काल कौन सा था अब आप कहेंगे राजबूत तो अंद तक रहे तो पिर उनका काल कैसे हो गया साथ यूं देखिए एक कोई भर्चेट सा वाला वैक्ति होता न तो उसके हम अधीनता स्विकार करना अच्छा लगदा यहां अब देखिए एक कोई MP यह MLA है और कोई छोटा नागरी के तो कईने की MP और MLA के कॉंटेक्ट में जादा आना चाहेगा क्योंकि उसके क्या उसका भी पद बड़्दा लेवल बड़्दा ग्यार मेरी MP से पैचाने में उसके साथ हूं अगर मेरे साथ कोई प्रोब्लम वगिरा होती तो वो मेरा सपोर्ट करेग दिल्ली के पदबर जो बैटा है वो ही सर्वशक्ति साली माना जाता था और उसका थोड़ा सा क्या रहता था दबाव रहता दिल्ली वालों से सबी धरेंगे क्योंकि वहां पे वो राजगदी जिसने उसको मतलब हड मान लिया पहले से कि यह यहां पे इसको जीतना सबसे टाइम चल रहा है तो उसी परकार साथियों राजपूतां के अब यह एक टाइम चला जिसे हम क्या का जाता राजपूत काल कोन सा था तो आप बताएंगे कि राजपूत काल है वो कब खतम हुआ देखिए साथवी सदी के इंदर हर स्वार्दन की मर्ति हुई तो उस समय यह तो बॉरानवे के अंदर जिसके तेत क्या यहां पे गुलामवंस की स्ताफना हो गई थी कुतुबुतीन एबक आया था जिसने बारह सो च्छे में की थी गुलामवंस की स्ताफना लेकिन मुमत गोरी के अधिकार हम यह चेतर आ गया था तो उस समय यह चोवानों के हाथ से म वो क्या था राजबुतों का काल था देखिए अब पर्तुराज के समय सातियों बिल्कुल दिल्ली क्या था दिल्ली है वो पर्तुराज के अंडर में था आप कहेंगे पर्तुराज तो अजमेर के थे सातियों उस समय भारत की राजदानी अजमेर ही थी क्या थी अजमेर ही थी भारत की राजदानी क्या थी अजमेर थी उस समय दिले नहीं थी साथयों बीसल देव के चानते हैं वेग्रेराज चत्तूर्थ यह पिसको अंपने अंडर में कर लिया था इसके समय इसने क्या क के था डिली पर अधिकार और अधिकार पर लिया वही पूरे भारत का अधिकार ही माना चाहिए तो ऐसा कह सकते हैं कि लगबग भारत पर इसका अधिकार हो गया था पूंड भारत नहीं कह सकते हैं तो दिल्ली पर अधिकार करने वाला या भारत पर अधिकार करने वाला पर्थम यहां पर राजस्थान का जो राजा था तो गरवाला आपके लिए अच्छा रहता है तो इसने साथियों अजमेर यहां पे इस्तानात्रिक कर लिया कि भई आप दिल्ली केंदर नहीं है अब केंदर क्या अजमेर तो प्रसंद यहां से भी बनता है कि भारत की राजधानी अजमेर है वो किस ने बनाई थी तो विग्र ला रहा तो टोपिक है था कि राजधां की उत्पति कैसे हुई तो बेसिक सी मैंने आपको एक तो रिग्वेद के एकोडिंग आपको स्टोरी बताइब दूसरी जो सरम मानने स्टोरी कि कैसे हुई अब यहाँ पे आपने पढ़ाव के कोई कहता है कि वो तो सूरियवन सी राजपूत है, कोई चंद्रवसी राजपूत है, कोई कुछ और है, तो यह सब कहां से आए, इनके बारे में क्या आगा गया तो देखिए इनके लिए जो इतियासकार हुए है इतियास में साथ यूँ एक चीज हमज़ा त्यान रखना 100% शूर कुछ भी नहीं है जैसा इतियासकारों को समझी में आया उन्होंने जैसा अधिन किया उसके एकोर्डिक नहीं लिख दिया फिर जो सबसे अच्छा लगा वापस उनके ओपर भी जो क्या हुआ यहां पर विस्टलेशन हुआ और जो सबसे अच्छा लगा उसको सरो मानने मत गोसित कर दिया गया ह हम सरो मानने किसे गेंगे जो सबसे ज़्यादा माना जा रहा है उसी की बात हम यह आपे करेंगे तो देखिए यहां पर एक कुल 6 सिधान्त दिये गए राजबुतों की उतपती काह से हुई उसके बारे में 6 सिधान्त दिये गए आपको वहां पर वो सिधान्त दिया किसने क्योंकि इस आठियों परिक्सा के अंदर क्या होता सीधा वन नाइनेर प्रसंट पूछा जाएगा कि राजबुतों की उत्पति अग्नी कांड से हुई है यह सिधान्त किस न लिया राजबुतों के उत्पति का सूर्य वंसी सिधान्त किस न लिया तो यहां पर आपको कुछ करने होंगे बाके इसमें कुछ स्टोरी जैसे कुछ नहीं है एक मैं आपको बता दूं यहां पर देखिए जब भी हम सिद्धांत की बात करेंगे तो यहां पर पहला सिद्धांत आएगा अगनी कुंडसित्धांत यहां पर तो पांच मिनट के इंदर आपके सिध्दान्त इहां पर कंपलेट हो जाएंगे राजबूतों की उत्पति की यह पांस सिध्दान्त यह आपके यह ज़्यादा पहु आपर साती हूं जो पहला सिध्दान्त है कि अगनी कूंड से आप नाम से समझ रहेंगे आप लिख लेता आग मेंने नहीं सब्सक्राइब करका राजबूत्व नगया तो कुंट को नियुस के किया नियुकुद निया जकते हैं तो इसके ऑग ज़ने ञए उसके जिखने परमाने प्यर्यों को बंचजी येदा के येग्यका आग का खुंड उसमें से राजबूत निकलेते। अब आप क्योंगे सर जी यहाँपे तो साइंस भी फ्यल ओरी है , आघ में से किसी वव्यक्तिका जनम कैसे हो सकता है तो दिखी इस्टोरी क्या है एक यहां पे आप सभी को पता राजस्तान की एक रचना है क्या है पर्थवी राज रासो इस रचना को आ बारे में आप जानते होंगे पर्थवी राज रासो जिसको किसने लिखा है आप सभी को पता है चंदर बरदाई ने लिखा है जो लोग यहां पे क्या confusing होते हैं चंदर बर्दाई भी लिखा जाता है देखिए एक आती है पर्थ्विराज विजय यहां पे confusion हो जाता है कि पर्थ्विराज विजय और रासो अब यहां पे लिखिए तो आपको थोड़ा सा है नहीं हिंट कि अगनी कुण्ड सिदान्त किस ने दिया है तो अगनी कुण्ड सिदान्त किस ने दिया है चंदर बर्दाईने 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 किस ने दिया तो परत्वी राज रासों के अंदर चंदर बर्दा ही नहीं जबकि पूछेगा कि अगनिकुट शिदानत का समर्थन करने वाले इतियासकार है तो वहाँ पे आप याद एकना सुरिमल मिश्ण और थोड़ा सा समर्थन टोड़ भी करते तो इनको समतर में माना जाएगा अलंकि टोड़ कहते है कि यह राजपुद विदेशी है लेकिन यहाँ पे हम इनको मानेंगे कि पर्तेक्स तो नहीं आपर्तेक्स समर्थन टा था टोड़ का भी तो समर्थन करता सुरिमल मिश्ण और कौन हो जाएगे टोड़ हो जाएगे अब यह स्टोरी क्या है साथियों पर्त्विराज रासो तो वैसे तो एक परकार की गप माने गई है कि यह हकीकत नहीं है यह सिर्फ क्या है बड़ा चड़ा कर कुछ बातें लिखी गई है तो उसी परकार है क्योंकि इसी के अंदर लिखा गया कि जब पर्त्विराज है वो सेना लेकर चलते थे तो धर्ती कापती थी और उनके गोड़ों की रेस से अंबर में कुछ यह हो जाता था और दिखाई नहीं देता था यह सब इतना नहीं होता ठीकर यह तियास कार नहीं मानदे कि ऐसा कुछ हुआ था लेकिन हमें पढ़ना पड़ेगा तो इसके अंदर सात्यों यहां पर का गया है पर्थ्वी राज ने पर्थ्य राज ने नही ये कर रहे थी नहीं तो ये का सुधिकन होना बहुत ही जरूरी है लेकिन कुछ यहां पर राक्सस परवर्ती के लोग होते थे ठीक है उसके वह क्या करते थे इस एक है को फैल कर रहे थे इनकी इस एक्गी को कईने कई किसी तरह से बिगाड़ रहे थे अभी राक्सस भी हो सकत यह चंदरबर्दाई यहां पर कहते हैं कि रिसी वसिष्ट ने एक बड़ा सा येग्जी का आयोजन किया और जिसके इंदर उन्हें इस्वर से प्रात्ना की थी कि मेरा जो यह बूरी परवर्ति वाले लोग येग्जी नश्ट कर रहे हैं इनको मारने के लिए मुझे क्या यह इधा चाहिये तो यह य्ग्ये हुआ तो यहां पर का घया कि रिसी वसिष्ट जालती यह और यहां से चार यद्धा निकले थे यहां से यहां से करथे च्यार यूद्धा निकलेते इन योद्धा Notice किर जो गर और यह से पर यह रिख्यी हिए मालिक बन गे राजा कॉ आग में दर सुन से ले निकलने वाले चार योदा कॉन से ते ओडिक करम भाई जयाद रखना यहां पे आपको सबसे पहले यहां पे निकला परतिहार है क्या आगया पर तीसरा वैक्थ में हम तो राजपूत की बात करें, यह हैं, इनकी इन्हीं की का है, यह है यहां पर आपको पता चला कि राजपूत है, इस राजपूत हैं, इस सब्सक्राइब करनल जैंस को सब्सक्राइब करनल जैंस टोड़ने क्या कि यह अंदर से उत्पन नहीं हुए थे सब्सक्राइब करनल जैंस टोड़ने इस्टोरी को थोड़ा सा क्या क्या गुमाव दिया करनल टोड़ने क्या कि यह एग्ये के अंदर से उत्पन नहीं हुए दे रिसी उस जो तंग आगे तो यह आज पास थोड़ी से गुमेर हटे-कटे वेक्तियों को एक्टा किया चार चैनल जैंस टोड़नें कहली दे तो अब करनल जैंस टोड़नेगा कि आजपास से इन चार लगेगों को पकड़ के लाया इनको तलवार लाई और पर यह ग्यजільки अग्टी पर पर इनको सपत दिलवाई थी, कि आप सपत खाओ, आप पर्तिग्या करओ कि आप हमेशा समाज की रक्सा करेंगे, और जहां पर जितने भी अत्याचार वगिरा हो ने, उनसे जो अत्याचार कर रहे हैं, अत्याचार यह उनका अंत करोगे, तो यहां पर क्या किया था, पितलव रश्टी कौन से नहीं माना जा सकता, देखिएगा, करनल जैम्स टोड ने का खा कि आसपास से पकड़ के लाया था, और यहां पे तो इनको सिरफ एग्ये के कुंड पे तो सपत दिलाई थी, तो इनकी इसलिए इसको अगनी कुंड का गया, कि इनकी उत्पती अगनी कुंड से तो यहां पे इसको का गया कि तोड ने इसका पूर्ण रूप से समर्तन नहीं किया है, अपर्तेक्स समर्तन किया है, आधी बात का समर्तन करते हैं, पूरा समर्तन नहीं करते हैं, तो अपर्तेक्स समर्तन किसने किया है, करनल जैम्स टोड ने किया है, पूर्ण रूप से समर यह अगनी कुंड सिदान्ता इसके इस्टोरी आपको जानना जरूरी है लेकि अब यह माना जाता है बिल्कुल कुछ लोग इससे नाराज भी होंगे कि गप कैसे हो सकते इसमें तो भाई चोवानों की बेज़ेती ऐसा कुछ बात नहीं है जो यहां पर इतियासकर बता रहे है जो लिखा हुआ जो पर्तुराज रासों के एकुर्णिक लिखा वो भी मैंने आपको यहां पर बता लिया तो आपको सीधा अगर पूछा जाए कि यह सिदान्त किसने दिया था तो आप लेखेंगे चंदर बता यह इसका साथ यह पहला सिदान था अब बागी वाले सिदान यहां पर आता है राजबुतों की उत्पती का सूरिय वंसी सिदान्त कि यह राजबुती क्या है सूरिय के वंसच है यह राजबुत है जो सूरिय वंसी है यह इनके क्या हुआ सूरिय से इनकी उत्पती हुई है सूरिय वंसी इसले इनको का गया अब साथ यह सूरिय वंसी स सितान्त किस ने दिया था ऐसा किस ने कहा कि सूरिय से उत्पति हुई है राजपुतों कि सूरिय से इनकी उत्पति हुई है तो देखिएगा आप सब डिक आपको यहां पर आपको यहां पर यह क्रिक है इसको आपको याद सर्मा ने दिया रिखना इसा आपको याद रिखने के एक विक्ति और दस्रत सर्मा के साथ कौन था जगदीस गैलोत कौन ते साथ जगदीस गैलोत जगदीस गैलोत यह आपको सिरफ दो लाइने रटनी होगी यहाँ पर याद रखनी होगी कि सुरियवनसी सिदान्त राजपुतों की उत्पती का सुरियवनसी सिदान्त किस ने दिया है तो आप याद रखेंगे दसरत सर्मा औ राजबूतों की उत्पति का सुरीवन्सी सिद्दान्थ उसके बाद यहां पर मैं तीसरी बात करूँ कि और नया सिद्दान्थ आगे कौन सा आता है तो देखिए कुछ लोग कहते कि ब्रामनों से राजबूतों की उत्पति का कौन सा ब्रामन सिद्दान्थ कि राजबूत है कौन सात्यों गोपिनात सर्मा है ये कहते हैं कि राजपुतों की उत्पति ब्रामनों से हुई है अब देखिए यहाँ पे आपके दो सर्मा इतियास कराते हैं एक तो दसरत सर्मा रहे गोपिनात सर्मा तो याद रखना दसरत सर्मा भगवान दसरत मान लो आपको ठीक है भगवान राम के पिता दसरत मान लो तो दसरत है तो ये तो सुरिवन सी थे ऐसा मान लेना है इसलिए मैं आपको यहां पर बताया है दसरत राम भारी कानी कि दसरत सर्मा है दसरत भगवान राम के पिता दसर सुरीवनती थे तो दसरद्ध सर्मा ने तो सुरीवनती दिया जो कि पीछे बनात सर्मा तो यह नों ने क्या दिया ब्रामन से राजपत्वातों की उत्पति वही है और सात्यों इसके साथ देखिये जो आपको पता है कि आहड के सिला मलेक के अंदर डॉक्टर बंडार करने क्या का है डॉक्टर बंडार करने ये का है कि ब्रामनों से इनकी उत्पती तो हुई है लेकिन साथियों ये ब्रामन यहां के नहीं थे विदेशी ब्रामनों से हैं विदेशी ब्रामनों से राजबुतों की उत्पती हुई है हुई एसा किस न कहा था डौक्टर भन्डार कम्टार करने का था कि विदेषी ब्राहमनों से राज्बुतों की उत्पती हो एक एक व्यक्ति है वह क्या मत्रृमी के लिए मर मिठने को तेयारता जो सब से समणी मित्यास माना जाता है राजश सब्सक्राइब जाता है मेवाड माणा जाता है तो यहाँ पर लीक्ति और आपके घर की रख्सा करोगे अपने घर के लीए सब को beyond पगारत आप नहीं भागोगे, वहाँ पे आप जान देने के लिए तियार हो जाओगे, यह तो सवाल नहीं बनता कि राजपूत विदेसी थे, अगर विदेसी थे तो यह बारत की भूमी को इतना क्यों चाते थे, भारत की इस भूमी के लिए राजस्तान की इस भूमी के तो आपको याद र lasciना होगा कि ब्रामनों से उत्पती गोपिनात सरमाने कहीं जब कि विधेशी ब्रामनों से उत्पती वह दक्टर भंडार करने कहीं उसके बार आपके दो शिधान्त यापे रहते तो 4 सिधान्त कुण सा होगा वेदिक आरे सिधान्त। ये पेद्य छुम्मिद्य ढार्विट्र रांट की , निनले धर। यह समस्त की आने ईक्रवसह को पर ओंद फार के लिद्या यान्सीच चिंग सफने सद्धान्त तो सीवी वेद्ये वेदिक से वेद्ये याद रहे जाएगा आपको कोई प्रोब्लम नहीं है सीवी वेद्ये ने कौन सा दिया वेदिक आरे सिधान्थ दिया उसके बाद इनके साथ सात्यों आप डॉक्टर ओजा को याद रखेंगे जो आपके गोरी चंकर हिराचन ओजा थे उन्हों नब इस्त मत कि क्या कि पुष्टी की ए तो वेदिकारे सिधान्थ है वो सीवी वेद्ये और डॉक्टर ओजा ने दिया था उसके बाद चलेंगे यहाँ पर कौन सा पाँचवा सिधान्थ तो पाँचवा सिधान्थ यहाँ पर साथ यूं आता है विदेशी सिधान उस प्रकार से इस्टोरी को गुमाया था कि अगनी कुन से नहीं पर उन्हें पून रूप से नहीं कहा था कि यह क्या है अगनी कुन से उत्पन हुए उन्होंने अपरतिक समर्थन किया था लेकिन यहां पर विडियसी में उनका पून समर्थन है तोड ने क्या का कि हमारे पर और जा किता हैं अन्य थाया के लिए थाया रहां अभूसें की मेरे समान और कोई दूसरा लोग भी है जो मेरे जैसा जैसा व१ार करता है गयुत פतिन ज्किती कहँं सकती लेकिन हम यहाँ पर याद रखना होगा कि टॉड़ ने जлагे था सक्तितित कुंसी हाँ पर देखिएगा सकुसरो को विड़े सी माना कि सकुष्राजपूतों की उत्पुत ंख और उसके बाद साथ मेरा अपर कि आपके जो क्या थे सीवी वेद्य थे तो वेद्य से वेदी कारे रहेगा जब यह स्मित है वी ए इसमित ने काया कि यह उन से उत्पन हुए जो हुन थे उन से उत्पन हुए है राज भूतर इन्हों ने क्या का साथ हुनि ने एक दो विवाव अगरा देख लिये होंगे जैसे आप सभी को पता है जरुपने इस सिर्फ सिद्धान्त याद रखना है किस ने लिया तो लिखिए वेडिकारे में आपको पता सीवी वेद्य और डॉक्टर ओजा होगे ब्रामनों के इंदर गोपिना सर्मा और विदेसी ब्रामनों से डॉक्तर बंडार करोगे और विदेसी सिद्धान में टॉड कि पांच सिद्धानत अगए अब आपके इंदर भी यहाँ पे क्या होगी प्रॉब्लम होगी क्कौन सा शिद्धानत माने तो एक दिमाख वाला बंडा समख को कर दिया उन्होंने इनकी छटा सिद्धानत यहां पर राजपतु की उत्पत्य का आता है जिसने सारी से भी उत्पन हुए है, सुरियवन से भी है, जो आपस में लड़ाई कर रहे थे, उनको का आप सब सही हो, सभी से थोड़े-थोड़े राजबूत उत्पन हुए है, और आगे जाके यह क्या बनगे, राजबूत बनें, तो आप सभी के सही हो, निकि इन्होंने का कि सुरियव इन्होंने सभी को क्या कर दिया, खुश कर दिया, तो उस बंदे का नाम गया था, DP चटोपाद याए, यह यहां से एकजाम में प्रसंट पूछा जा सकता, याद रखना, राजबूतों की उत्पति का जो मिस्रित मूल सिद्दान्त किस ने दिया, DP चटोपाद याने दिया तो यह साथ क्यों यहां पर राजबूतों की उत्पति के बारे में हमने बात किये, जो अलग-लग सिद्दान्त थे, मेरी साथ से आपने आप लिख लिया होगा, यह राजबूतों की उत्पति के सिद्दान्त है, अब हमें यह पढ़ना जरूरी क्यों था, क्योंकि यहां से वन लाइनर प्रसंद बनता है एक्जाम है नॉर्मल एक्जाम है तो मैं आपको पहले से बता चुका हूँ अगर आप 20, 30, 30, 30 वगरा नॉर्मल एक्जाम है उसकी त्यारी करें तो कोई जरूरत नहीं कि राजबुत की उत्पति कहां से हुई है बस आपको यह याद रखना है क राजबुताना किसने का है राजस्तान किसने का है लेगिन अगर थोड़ा सा LEL एक्जाम देने जाते दो कहीं कई ने कहीं वहां से यह प्रसंद बनता है कि इस सिद्दान्त ने लिया क्योंकि वहां पर हमें कि आप सक्ताथ जरूरी है तो यह कोrilिंत सिद्धान्त बताए अब देखिए आपको यहाँ पर कोई confusion वाली बात नहीं कि आखिर का राजबुत उत्पति कैसे हुए exam में पूछ लिया कि उत्पति कहां से हुए हम क्या लिखेंगे देखिए आपको RS का exam देने जारे तो वहाँ पर आपको return लिखना पड़ेगा वहाँ में लिखना पड़ता है तो वहाँ पर देखिएगा उसका आपका लेवल पर लेगो और भी आपको नई स्टोरी मिलेगी जो इससे भी क्या होगी सरमाने होगी लेकिन यहाँ पर आपको एक्जाम में option मिलने वाले तो option में आपको प्रसंद भी कैसा पूछेगा कि अगनी कि आप परसंद को आराम से टिक कर पाएंगे वह आपको सीधा नहीं कुछ हगा कि राजबुतों की उत्पती कैसे हुई है बलकि वह आपको कुछ ने कुछ तथे देगा कि जैसे राजबुतों की उत्पती सुरिवनसी सिदान्त ये किस ने दिया तो वहाँ पर आपको राज़ा पर बाइब सीरान हो संतीने मकुला, इस को पैले साथियों इनको पूसरा पूसरा की मुह थनी है तो ये क्या सबस्टतर राजा में बदल गए थे इसलिए साथी राजपूत्तों को वीरका गया वह राजपूत पता नहीं क्यों कहा जाता राजस्तान को कि यह पे जो दिकतर राजा हुए वो कोन हुए है राजपूत हुए है तो ये तो साथ यूँ कुछ basic सी story थी, यहाँ पे जो बंदार, लेकि आहाती के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आहाती का मावत कोन है, इसको चला कोन रहा है, वो भी हमें पता होना चाहिए, तो मैं आहाँ पे राजस्तान का इतियास पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे राजस्ता अब ही जो हमारा भारत देश है, इसमें कैसे राजस्ता है, उसी परकार पहले पूरा का पूरा यह राजबुताना तो एक देश था, लेकिन इसके अंदर बहुत से, देखिए, जब उनकी धरम और संस्कति की बात आती नहीं, तो यह सम्मानता थी, राजबुत थे, सभी ज ही Дेश कुछ नहीं होता है, राजजय ही मिलेगा देश नहीं, वह अपने आपको यहाणते На उनकी अzkता हूँ होता है, लहाए पना है उनका है ली便ग मानते स след मे अपने से मेभवाड कोBy आदे सी दु submitting मेवाड वाले परभावित होंगे, क्योंकि सत्रु निकट आ रहा है, उनकी सीमा अब लग रही है, तो कहीं ने कई गुस्पेत की संभाव ना तो इसलिए, वो अपना स्वार्थ देखके एक दूसरे की सायता करते थे, बाकी एक नहीं थे, अलग लग छेता थे, अलग लग द सब्सक्राइब करते हैं, तो अब नेक्स्ट आपका अगला वीडियो यहां पर अपलोड कर दूगा, तो अब नेक्स्ट हम यहां से देखिए, सबसे पुराना, इतियास का मतलब प्राचीन है, जो पुराना है, तो पुराने से पढ़ेंगे, तो सबसे पुराना राजस्तान में क्या है, मेवाड है, राजस्तान तो अपने राजपुताना पढ़ा, यह तो पढ़ा कि यह तो एक नाम था, एक बड़े से छेतर का नाम था रा स्टार्ट हो जाएगा तो साथ यह यहां पर आप जो भी डेख रहे हैं यह हाई कोट हो गया गुरूप डी के लडीशी हाई कोट गुरूप डी वगएरा वन रक्सक और वन पाल केंगे वह परतेक भरती एक्जाम जिसके अंदर के राजस्तान जी के पूचा जाता है उन सभी लिए आपके इंपोटम कि यहां पर भलेी आप डीशी का आपके लोगे इतना हाई लेवल काम क्या करें साती हों सिर्फ भीळे नेच्जिश्यक्ज yaptयर थोसे बढ़ेंगे टीश्तफों को आपको जोस्तों कि अल्श्राइब नएन तो और बीश्राइब करूम ताकि नेक्स्ट आपका जो भी वीडियो आए वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके तो आसा करता हूँ इक लास आपको पसंद आई होगी चलिए चलते हैं मिलेंगे एगली गलास में तब दखुष रहे अच्छे रहे जे जे राजिस्तान जे हिंद जे भार वंदे मात्र